हेलो गाईज, आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं Most Important Questions for ICS-3 Class 10th Biology Board So guys, आप में से जितने भी वच्चे 2021 का Board देने जा रहे हैं Biology का आपको पता ही होगा कि आपके जो Biology की बुक है उसमें से कही सारे चैप्टर रिड्यूस हो चुके हैं अब जो आपके पास चैप्टर आ रहे हैं वो है पहला तो Cell, Structure of Chromosomes, Absorption by Roots, Transpiration, Photosynthesis, Circulatory System, Excretory System, Nervous System, Sense Organ and Endocrine System So guys, ये सारे चैप्टर सी आपके पास एक्जाम में आ रहे हैं तो आज की वीडियो में आपको चैप्टर वाइस इंपोर्टेंट क्वेशन्स बताने वाला हों कि किस चैप्टर में से कौन-कौन से जो क्वेशन्स है वो इंपोर्टेंट है और जिनकी probability ज़ाद है कि वो एक्जाम में आपसे पूछे जाएं तो चलिए गाइस बिना time waste करते हैं डिरेकली शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं structure of chromosomes की इसमें जो आपने देखा होगा इस वाले चैप्टर में से अगर आपने 10-year revise करी होगी तो आपको पता होगा कि फेज़ आइटिफिकेशन का question जरूर आता है इसमें आपको phases identify करने को दे देंगे जो आपका biology का paper है एक तो a portion रहता है और दूसरा b portion रहता है जो b portion रहता है उसमें आपको diagram based questions रहते हैं biology में इसमें से यह आपको सारे जितने भी diagram दे रखे हैं आपको कोई भी diagram दे दिया जाएगा की stage identify करने को कहा जाएगा suppose यह diagram दे देंगे और पूछेंगे आपको कि यह कौन सा इसमें कौन सी stage को represent कर रहा है तो आप लिखेंगे pro phase ठीक है ऐसे ही आपको कोई भी diagram दे सकता है cells identify करने को आ सकती है guys cells identification में main चीज़ क्या दिहान रखनी है अगर rectangular shape में है तो वो क्या होगा आपका हमेशा plant cell अगर circular shape में है हमेशा क्या होगी animal cells होगी ठीक है मैंने आपको इसमें से बता दिया main और most important तो यही है इस chapter में से कि आपको phases को identification करने को आता है कि यह कौन सी phase है इस phase के बारे में बताईए इस इस से पहले या इस phase के बाद कौन सी phase आती है और जो आपको diagram दे रखा है उसमें से structure का identify करने को भी पूछा जाता है ठीक है यह तो था most important question from structure of chromosomes साते साथ इसमें से अगर कई बार आपको ए पोर्शन में यह भी पूछा जाता है कि mitosis और meiosis में क्या के difference है और जो इसका last important है cell cycles की phases आपको cell cycle की सारी phase को ढंक से याद कर लेना है क्योंकि कितनी phases होती है non dividing phase कितनी होती है और dividing phase कितनी होती है ठीक है यह सब आपको detail में याद कर लेना है क्योंकि अगर आप एक बार यह याद कर लेंगे तो आपको इसे समझने में भी ज्यादा देर नहीं लगेगी और ये भी आपको आसानी से समझ में आ जाएगा तो ये तीनों चीजे थी guys आपके structure of chromosomes chapter में so guys अब बात करते हैं आगले chapter absorption by roots की so guys मैं आपको directly exercise portion से ही बताने वाला हूं कि इसमें से क्या-क्या important है सबसे पहले guys एक ये वाला diagram जो आपको दे रखा है जिसमें plant cells represent करी है इसमें कई बार इसके part label करने को आता है और इसकी state पूछे जाती है कि कौन से state है ठीक है और इसकी सारी conditions के बारे में पूछा जाता है एक तो ये दूसरी चीज़ के है guys आपको सारे experiment धंग से पढ़ लेने है जैसे यहां पर दिया है ऐसे कोई भी आपको experiment का setup दे दिया जाएगा और उसके according आपको questions पूछे जाएंगे ठीक है और guys इसमें दो important चीज़े आती है एक तो ये अगर आपके हो सकता है chances हूँ कि आपके preboard में भी ये वाला question जरूर आया हो so guys इस वाले questions में यहां पर आप देख सकते हैं यह मैं focus कर रहा हूँ so guys यहां पर जो आपको test you ball experiment है तो इस वाले का भी बहुत जादा chances है guys कि आपके exam में आपको पूछा जाए ठीक है एक ये और दूसरा यहां पर क्या है guys आपको तीनो beaker दिये गए है यह 2014 में भी question आ चु camera तो यह कौन सा solution होगा यह कौन सा होगा ठीक है तो आपको identify करना है guys कौन सा hypertonic है कौन सा hypotonic है और कौन सा isotonic है ठीक है guys यहां पर मैं कोई भी concept explain नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैंने इस सारे concepts already अपने chapter के explanation में करे हुए हैं तब भी अगर आपको कोई doubt आता है तो आप मुझे comment कर सकते हैं so guys हमने इस chapter का भी देख लिया कि इसमें क्या क्या important है अगला आता है हमारा transpiration guys transpiration chapter जो है इसमें आपको एक main ध्यान जो है पोटो मीटर का रखना है एक पोटो मीटर का जितने भी आपके पोटो मीटर है आपको उसकी functioning समझ लेनी है उस device का काम क्या है आपको ये भी उसके साथ साथ समझ लेना है ठीक है एक ये वाला आपके जितने भी experiments है so guys मैं आपको वापस से exercise portion में से ही समझा देता हूँ गाइज एक ये वाला ये 2015 में आपसे पूछा गया है ये बहुत ही important है इसमें आपको same setup दे दिया जाएगा इसके basis पर आपसे question पूछे जाएंगे कि एक potted plant को cover करा हुआ है एक sheet से एक तो ये वाला questions दूसरा guys ये वाला question ये भी आपको 2014 में पूछा गया है ये figure based question है guys जिस में weighing mechanism के बारे में आपसे discuss किया है ये भी मैं already आपको अपनी videos में explain कर चुका हूँ बस आपको मैं main main questions बताना चाहरा हूँ कि इनमें कौन-कौन से questions main है एक तो guys potted plant वाला दूसरा weighing scale वाला तीसरा है guys potometer का मैंने आपको पहले भी बूला और अभी भी बोल रहा हूँ potometer का questions भ तो इसमें से सिर्फ 2 experiment ही important है आपके लिए वो 2 experiment कौन-कौन से होने वाले है guys सबसे पहले एक तो आपके लिए ये वाला है जिसमें आपको दो test tube दे रखी है एक में snail present है एक में normal plant है और snail present नहीं है ठीक है दो test tube वाला है जिसमें एक में green water plant है और snail है और एक में सिर्फ green water plant ही है एक तो ये वाला question बहुत important है guys आपके लिए इसकी probability है कि आपके board में पूछा जाए और दूसरा guys ये ये वाला experiment जो है ठीक है ये diagram experiment है ठीक है diagram आपको दिया हुआ इस basis पर आपको experiment के question पूछी जाएंगे कि इस experiment में क्या करा जा रहा है अंदर क्या present है बाहर क्या present है इन सारी चीज़ों के बारे में भी आपको पूछा जा सकता है so guys ये दो important थे इस chapter में से अब guys बात करते हैं circulatory system की तो guys circulatory system बहुत important है आपके लिए so guys आपका जो circulatory system है इसमें आपको थोड़ा ज्यादा focus करना है क्योंकि इससे questions थोड़ा ज्यादा आने के chances है ठीक है इसमें guys सबसे पहले आपको यहाँ पर blood vessels के identification के लिए ये वाला question आ सकता है ये बहुत important है guys इसमें आपको पूछा जाएगा कि इनके walls के बारे में जिसका explanation chapter में भी किया गया है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो में भी इस पर main focus किया था यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूं यह बहुत important है board point of view से ठीक है आपको तीनों blood vessels के बारे में पूछा जाता है और उनकी walls के बारे में questions आते हैं दू इसरा guys यह gases exchange, gases exchange arteries और veins के बीच में capillary के through जो हो रहा है यह तीनों जो है बहुत important questions है इस chapter में से ठीक है तो guys यहाँ पर एक चीज़ आती है या तो आपको यह वाला question पूछा जाए या फिर आपको यह वाला questions पूछा जा सकता है जिसमें आपको cells के content के बारे में पूछा गय है यह वाला तो guys अगर आपने cell वाला chapter धंक से पढ़ लिया तो उसके according भी आप इन सबके answers दे सकते हैं जो कि cell structural and functional unit वाला था जिसमें आपको पूरी table में different part of cells को explain किया गया है तो अगर आपने वाला chapter धंक से पढ़ा है तो इस question को आप automatically ही solve कर सकते हैं आराम से ठीक है अब करते हैं guys excretory system की guys या तो आपको kidney structure के बारे में पूछ दिया जाएगा या तो आपको nephrons के बारे में पूछा जाएगा या फिर bowman's capsule के बारे में पूछा जाएगा यह तीनों guys बहुत important है क्योंकि आपको क्या धियान रखना है हमारा chapter का नाम है excretory system excretory में क्या क्या ठीक है और इन में से जो यह वाला structure है यह 2014 में भी आपको पूछा गया है तो आप इसे underline कर लेंगे एक यह वाला आपका nephron का दूसरा kidneys का ठीक है और तीसरा आपका bowman's capsule का यह important है इस chapter में से अब बात करते हैं nervous system के questions की guys nervous system में क्या है आपको या तो nerve cell का diagram बदाने को आ जा यह diagram बहुत ही जादा important है ठीक है एक तो यह वाला हो गया और दूसरा guys आपके brain के parts के बारे में आपको पूछा जा सकता है यह वाला भी आपका बहुत important है brain वाला जो भी portion है इसमें आपको पूछ देगा cerebrum कहां पे है cerebellum कहां पे medulla oblongata कहां पे है ठीक है parts level करने को आ सकते है ठीक है उसके बाद guys इसमें जो last important चीज है वो है reflex वाला system यह वाला जो पूरा आपका diagram है यह आपको progress check में भी दे रखा है अगर आपने chapter के last में ध्यान दिया होगा यह वाला है guys तो यह diagram important है यह board में भी पूछा जा सकता है एक यह हो गया main इसमें से nerve cell और parts of brain है और तीस addresses है वो यह है आपका reflex वालेगा ठीक है अब guys यह तो था हमारा nervous system का अब बात कर लेते हैं अपने next chapter sense organs की so guys sense organs का जैसे हमें इसका भी नाम से पदा चल रहा है main eye का structure आपको दिया जा सकता है और guys eye structure में भी mean आपको eye defects के बारे में दिया जा सकता है आपको identify करना रहता है कि यह यह वाला eye defect कौन सा है और यह वाला eye defect कौन सा है इनके correction के ways भी आपको पूछे जाते हैं और reason पूछे जाते हैं कि यह eye defect क्यों होता है और कैसे ठीक किया जा सकता है ठीक है एक तो eye defect का हो गया और guys उसके बाद most important जो है second question वो है आपका structure of air का इसमें आपको कोई भी structure जो है detail म दे सकते हैं या तो आपको middle ear का दे दे या फिर inner ear का दे सकते हैं मगर आपको structure of air भी detail में पढ़ना है इसकी भी मैंने अलग से video बनाई है आप वो जाके देख सकते हैं तो इस chapter में से हमारा क्या के important निकल के आया कि एक तो eye का structure दूसरा हमारे air का structure जिसमें हमें airs के बारे मे बताया गया है so guys मैं आपको कोई weightage wise नहीं बता रहा हूं मैं आपको सिर्फ important questions बता रहा हूं इसे आप underline करते जाए या कहीं पर note कर दीजिए ठीक है क्योंकि यह आपके लिए important रहने वाला है एक तो guys यह हो गया अब आता है हमारा endocrine system या तो guys आप thyroid gland का आ सकता है आपके बताना है कि यहां पर कौन-कौन से glands located है ठीक है जैसे यहां पर pitutory यहां पर thyroid यहां पर adrenal यहां पर pancreatic gland ठीक है इस तरीके से आपको यह वाला एक structure यह important है दूसरा आपका यह वाला structure important है ठीक है so guys यह थे हमारे पूरे biology की course में से most important questions guys आप इसके अलावा अगर 10 year में से भी जो मैंने आपको chapter में बताया I hope आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको guys कहीं पर भी दिक्कत है तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं अपना feedback देना मत भूलिएगा guys जरूर मेरे को comment section में बताईए कि आपको video कैसी लगी ठीक है दूसरी चीज़ guys आप 10 year की अगर book तो आपको most important questions में से सिर्फ यह questions मिलेंगे अगर आपको कोई होर question मिलते हैं जिसमें आपको doubt आता है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं so thank you guys for watching my video मिलते हैं अपनी next video में